पांचटी गुरुत्य पुर्ण विशेवुपर एक केंदर क्याबिनेटरे बड़ा निस्पती आफ़टी बड़ा प्रजेक्टू पर एक केंदर क्याबिनेटरे महरा बाजी छी नमकार दर्शक GTV भारत उडिया नियुद्चेनाल को आपणको स्वागत करूछी मुरामदस संपुर्ण खबर जानिवया प्रजेक्टू परे चर्चा करा जाईछी चेकवडिका काण रहची आशंतु सुनिवा उवा बुझी नेवा ए संपर करे केंदरे महरा बंत्री अस्पी ने बड़ाइश्टवाय का सांबाधिका सम्मेलेंडरे बिश्तूत भावे उपस्तापन करी छंती सुनांतु काण कही छंती साथियों आज चाबिनेट में प्रदानमंत्रिशी नरेंडर मोदी जी के अध्यक्षिता में एतिहासिक फैसले हुए सबसे पहला जैसा आपने देखा हाली में बजट में माने प्रदानमंत्री जी ने एक नई कल्पना दीती पूर्वदे की कल्पना पूर्वदे से ही भारत का उदे हो सकता है भारत के इस्टन स्टेट्स में एक विशेश फोकस के साथ डेवलप्मेंट कैसे हो वैसा माने प्रदानमंत्री जी ने बजट के दौरान कल्पना दीती और जैसा प्रदानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी का काम करने का तरीका है जो वो कहते हैं वो करते हैं और आपने आज क्याबिनेट में जो फैसले हुए हैं उससे इस पष्ट पता चलता है उडिसा, बिहार, जारकंड, पश्यम बंगाल, नौर्थ एस्ट और आंधर प्रदेश के प्रती, पूरे के पूरे एस्टर्ण सेक्टर के प्रती जो प्रतिबद दता है, वो इससे क्लिरली दिखाए देखती है. आठ बड़े रेलवे प्रोजेक्ट्स आज कैबिनेट में प्रदानमंत्री जी ने अप्रूव किये हैं. इन आठ बड़े रेलवे प्रोजेक्ट्स से, एस्पिरेशनल डिस्ट्रेक्ट्स, ट्राइबल, बहुल शेत्र, आदिवासी बहुल शेत्र, इन सब को एक बहुत development का माध्यम मिलेगा इन आठ बड़े प्रोजेक्ट्स में तीन प्रोजेक्ट्स है उडिसा का जो सदन पोर्शन है और वेस्टन पोर्शन है उसके गुनुपूर थेरुबली न्यू लाइन 73 किलोमेटर्स जुनागर नवरंगपूर न्यू लाइन इन तीनों प्रोजेक्ट्स को अगर आप देखेंगे तो वेस्टन उडिसा में कम्प्लीट एक कॉरिडोर बनता है वेस्टन उडिसा से साउथ उडिसा और आगे आंदरप्रिदेश और तेलंगाना को कनेक्ट करने वाले और उस कॉरिडोर को और आगे देखेंगे अगर हम तो प्रैक्टिकली आसन सोल से लेके नीचे वारंगल तक कम्प्लीट एक नया कॉरिडोर बनता है इसका बहुत ही एकनॉमिक इंपॉर्टेंस है त्यूरिजम के पॉइंट अफ यू से इंपॉर्टेंस है इसके मल्टिपल एफेक्ट है कम्प्लीट चतिसगड को जारखंड को उडिसा को इन तीनों राज्यों को इस्ट कोस्ट के जो पोर्ट सें उनसे कनेक्टिविटी मिलेगी और यहाँ पे जो आदिवासी बहुल शेत्र है उसमें प्रोजेक्ट के दोरान एम्प्लाइमेंट जनरेट होगा और प्रोजेक्ट कम्प्लीट हो जाने के बाद में भी एम्प्लाइमेंट जनरेट होगा क्योंकि एकनॉमिक एक्टिविटी बहुत बढ़ेगी इसके बाद में जो तीन प्रोजेक्ट है वो नॉर्दन उडिशा के मयूर्भंज और केउंजर इन दोनों जिलों जो दोनों की दोनों आदिवासी बहुल शेत्र है इसमें बादाम पहाड केउंजर नियू लाइन 82 किलोमेटर्स की बांगरी पोसी गोरु महिसानी नियू लाइन 85 किलोमेटर्स और बुरा मुरा चकुल नियू लाइन 59.9 याने 60 किलोमेटर्स ये तीनों प्रोजेक्ट्स कम्प्लीट नॉर्थ, नॉर्थ, नॉर्थीस्ट याने बेंगॉल, जारकंड, बिहार और नॉर्थीस्ट के स्टेट्स इन तीनों को एक कॉरिडोर प्रवाइड करेंगे जिससे की इस्ट कोस्ट के पोर् नॉर्थ से उनके जरूर्थ की चीजें एरियाज में जा सके हैं। कम्प्लीटली ट्राइबल पॉपुलेशन वाले इन दोनों इन जिलों में इन प्रोजेक्ट्स से बहुत अच्छा एकनॉमिक डेवलप्मेंट होगा। और इसका अगर आप देखें, तो मयूर्भंज में सिमलिपाल का जो रिजर्व फॉरेस्ट है, टाइगर रिजर्व है, वो दुनिया की एक बहुत ही अनूठी मिसाल है। वैसे ही कोरापुट में जो कॉफी है, कोरापुट कॉफी, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी एक मिसाल बन रही है। इन सब को ध्यान में रखते ह यह प्रोजेक्ट उडिशा के अंदर आये है। इसके बाद में एक बहुत इंपोर्टन प्रोजेक्ट है, जो जारकंड और बिहार को गंगा जी के उपर एक नया ब्रिज लेके, रेल्वे का उस ब्रिज को लेके जोडता है, वो प्रोजेक्ट है विक्रम सिला से कटारिया निव लाइन, यह लाइन तो 26 किलोमेटर है, लेकिन इस पे गंगा जी पे बड़ा ब्रिज टू लाइन का बनेगा, जिससे डबल लाइन का बनेगा, जिसमें 2549 करोर रूपीज का इन्वेस्टमेंट आएगा। गंगा जी पे अभी जो ब्रिजेस है, वो हाईली ओवर सेच आपके सामने भी महिरुबंज और केउंजर जिले के प्रोजेक्ट्स रखे, इनसे एंटायर नेपाल, बिहार, उर्वांचल और बेंगॉल और नौर्थ इस्ट, इनको पूरे कोई कोरिडोर मिलेगा, जो कोरिडोर इस्टन कोस्ट लाइन पे जो पोर्ट्स हैं, उन मिन्रल का हब है, उससे आराम से बिहार, बेंगॉल और नौर्थ इस्ट में मिन्रल का ट्रांस्पोर्टेशन हो सकेगा, फटलाइजर और फूड ग्रेन का ट्रांस्पोर्टेशन हो सकेगा, और पैसेंजर के लिए बहुत बड़ी नई कैपैसिटी इससे क्रियेट होगी, ए और उत्तर महराष्ट्रा, इन दोनों को जोडता हुआ जल्गाओं से जालना, जालना हुआ जल्गाओं हुआ उत्तर महराष्ट्रा में, जल्गाओं हुआ उत्तर महराष्ट्रा में, जल्गाओं से जालना का प्रोजेक्ट बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, नही लाई नह सेवन थाउजन वन हंड़ेड फाइव करोड रुपीज की कंप्लीशन कॉस्ट होगी 174 किलोमेटर का प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट से पूरे मराथवाडा को प्रांस्पोटेशन के लिए पैसिंजर के लिए गुठ्स के लिए फटलाइजर के लिए वहाँ पर बड़ी अच्छी सिमेंट इंडस्ट्री है उसके लिए इन सब के लिए एक अच्छा टांस्पोटेशन कॉरिडोर मिलेगा और इससे जो वर्ल्ड हेरिटेज है अजन्टा और एलोरा की केव्स उनको कनेक्टिविटी मिलेगी इसलिए इस प्रोजेक्ट का नाम है अजन्ता केव्स रेल कनेक्टिविटी फ्रॉम जालना एंड जलगाउं तो इस तरह से आठ बड़े रेल्वे प्रोजेक्ट्स जो आज करीब 24,657 करोर रूपीज के यह आठ के आठ प्रोजेक्ट्स के बहुत सारे इंप्लिकेशन्स हैं आप सब जानते हैं कि रेल्वे एक बहुती एन्वायमेंट फ्रेंडली ट्रांस्पोर्टेशन का मोड है इससे इन आठो प्रोजेक्ट्स से 143 मिलियन टन कारगो रेल मोड पे आएगा उससे टोटल 767 करोड किलोग्राम्स अफ कारबन डायोक्साइड एमिशन्स बचेंगे आप उसका 767 करोड कारबन डायोक्साइड एमिशन्स को सरल बाशा में समझेंगे तो इसका मतलब हुआ ये आठ प्रोजेक्ट करना is equivalent to planting 30 करोड ट्रीज it is equivalent to planting 30 करोड ट्रीज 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 करोड तो ये बहुत ही महत्वपून और इस इन दी एंटार चेल अफ दिसिए इन इन दी नू गूर्में शुरवात में ऑफ्शोर विंड अनरजी वदावन पोर्ट फिर हैवे के प्रोजेक्ट्स फिर अब रेल्वे के प्रोजेक्ट्स तो जो इंफ्रस्रुक्चर की ग्रोथ स्ट प्रोजपूरी है त्जा इन दी ग्रोग्राम की रमेंश भरी मोठ जान आज़के फैसले उसी प्रोग्राम में एक बहुत बड़ी महत्वपून मेल स्टोन है. This was the first item. I will come to the second item. सेकिंड आइटम में साथियों माने प्रदानमंत्री शीन नरेंदर मोदी जी का हमेशा से गरीब वंचित और मिडल क्लास परिवारों पे बहुत बड़ा फोकस रहा है इसलिए पहले दस वर्षों में चार करोड घर प्रदानमंत्री आवास योजना के तहट पूरे देश बर में एक बहुत बड़ा सोशल ट्रांसफोर्मेशन इससे आ रहा है इसी कड़ी में तीन करोड और नए घर जो प्रदानमंत्री जी ने अपने पहली गोशना की थी आज उसके इंप्लिमेंटेशन के लिए काबिनेट में डिटेल्ड चर्चा हुई डिटेल्ड काबिनेट में डिसकेशन हुआ इस पे और तीन करोड नए घर बनाने का फैसला लिया गया जिसमें तीन लाग साथ हजार करोड त्री लाग सिक्ष्टी थाउजन करोड रुपीस का टोटल बजटरी प्रोविजन रहेगा दो करोड घर रूरल एरियास में रहेंगे और एक करोड घर अर्बन एरियास में रहेंगे अर्बन एरियास में एक बहुत इंपोर्टन फैसला पी ए मावास योजना में लिया गया है वो है कि हमारे ग्रामीन शित्रों से बेटिया बहने आजकल कई शहरों में काम करने के लिए जब आती है जैसे आपने देखा होगा मुबाइल फोन के प्रड़क्शन में मैक्सिमम एम्प्लॉइमेंट विमन एम्प्लॉइमेंट है उनके लिए सबके लिए वरकिंग विमन्स हॉस्टल की विवस्था इसमें की गई वरकिंग विमन्स हॉस्टल की विवस्था की गई सेकेंड बहुत बड़ा फैसला लिया गया है कि जो अफोर्डेबल हाउसिंग वाला सेग्मेंट है उस सेग्मेंट में इंट्रेस्ट लो इंट्रेस्ट रेट पे देने का जो प्रोविजन है उसमें और आगे और इसमें प्रोविजन बढ़ाया गया है EWS, LIG और MIG कैटेगरीज में 25 लाक रुपे तक के होम लोन पर 4 परसंट, 4 परसंट की रेट से इंट्रेस्ट सब्सिडी दी जाएगी 1.8 लाक रुपीज इसमें कैप रहेगा और 5 यह फाइव एन्नुल इंस्टॉल्मेंट्स में यह सब्सिडी दी जाएगी इसके लिए क्रेडिट गैरंटी और जो फाइनेंशल प्रोविजन किया गया है उसमें क्रेडिट गैरंटी में भी इंक्रीज किया गया है एक हजार करोड रुपे का जो कॉर्पस था उसको बढ़ाकर तीन हजार करोड रुपे का कॉर्पस बनाया गया है इससे अफोड़ेबल हाउसिंग का जो फाइनेंसिंग का मिकैनिजम है और अफोड़ेबिलिटी बहुत बढ़ेगी और जो लो इंकम और मिडल इंकम फैमिलीज है उनके लिए एक बहुत अच्छा ही माध्यम बनेगा मैं साथियो आपके साथ ये शेयर करना चाहूंगा कई ग्रामीन शित्रों में मैंने सुहम जाके देखा है और आप भी जाके देखिए पक्का घर जब बनता है तो उस पूरी फैमिली में एक ट्रांस्फरमेशन आता है और ये केवल घर नहीं है घर के साथ कई सारी बुनियादी सुविदाएं दी जारी है वाटर कनेक्शन, बिजली का कनेक्शन, गैस का कनेक्शन एक तरीके से लाइफ में एक इतना बड़ा परिवर्तन आए वो पियम आवास योजना का उदेश्य है और इसको आगे बढ़ाके अगले पांच वर्षों में तीन करोड और घर बनाये जाएंगे और मैं आपको ये भी कहना चाहूंगा विष्व में इतनी बड़ी इंक्लूजव ग्रोथ की इतनी बड़ी इंक्लूजव ग्रोथ का बहुत कम ऐसांपल से इसे This is one of the most inclusive growth programs taken by NDA government under the leadership of Prime Minister Shrinarendra Modi ji I'll come to the third point A very major decision has been taken today आज किसानों की इंकम को बढ़ाने की लिए एक बहुत बड़ा फैसला लिया गया है, वो है Clean Crop Program, इसमें Clean Plant Program, इसमें Horticulture के जो Plantations होते हैं, Horticulture अच्छी income देने वाला एक major source of income है किसानों के लिए, इसमें जो सबसे बड़ी problem आती थी, वो होता था कि जो Plants आएं, उन Plants में Virus का Infection बहुत रहता था। Productivity कम हो जाती थी, Quality में Defect आजाता था, Export के लिए दिक्कत होती थी, और Market में Price उसका Problematic रहता था। उस Root Cause को, उस Mool Problem को Solve करने के लिए, ये प्रोग्राम आज Cabinet में रदानमंत्री शी नरेंद्र मोदी जी ने अप्रूव किया है। इसके अंतरगत, 9 Institutions को Clean Plant Centers की रूप में विक्सित किया जाएगा, और 75 Nurseries जो की Clean Mother Planting Material की रेप्लिकेशन के लिए तयार की जाएगी। आप अगर इसको साधरन भाशा में समझें, तो एक तरीके से जितने प्रूट्स और होटिकल्चर की दूसरे प्लांट्स हैं, बनाना, ओरेंज, संत्रा, चीकू, कई तरह के अंजीर, कई तरह के जो प्लांट्स हैं, इसमें इस प्रोग्राम के बाद में, प्रॉडक्टिव आएगा, आपको ये जानकर आश्चरी होगा, कि होटिकल्चर के प्रॉडक्ट्स का एक्सपोर्ट गत दस पर्शों में बढ़के करीब पचास हजार करोड रुपे से ज्यादा का हो चुका है, किसानों के लिए अच्छी इंकम का सोर्स है, अच्छा निउट्रिशन का सोर् क्रॉप के डाइवसिफिकेशन से रिस्क रिड्यूस होती है, इसलिए इस प्रोग्राम को, इस महत्वपुन प्रोग्राम को और इसमें बहुत साइंटिफिक थॉट है, आप इसको भी अगर देखें, तो बजट में बहुत क्लियरली एक साइंटिफिक वे में रिसर्च करक किसानों के इंपुट्स को बेटर कॉलिटी का कैसा बनाएं, इंपुट्स को हायर प्रोडक्टिविटी वाला कैसा बनाएं, वो सब बजट में गोशना की गई थी, और जैसा मैंने पहले कहा, प्रदार मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी जो कहते हैं, वो करते हैं और इसमें क्लीन प्लांट प्रोग्राम में 1,766 करोल रुपीज का इन्वेस्टमेंट होगा आप सब जानते हैं साथियों आत्म निर्वर भारत की और अन्वार्मेंट फ्रेंडली लाइफस्टाइल में एक बहुत बड़ा रोल है एथनॉल का पिशले दस वर्षों में एथनॉल ब्लेंडिंग का एक बहुत अंबिशियोस प्रोग्राम लिया गया है और उसमें जो रिजल्स आएं वो रिजल्स अमेजिंग रिजल्स दस वर्ष पहले जहां 1.5 परसंट एथनॉल ब्लेंडिंग होती थी इस बहुत बड़ी सक्सेस पे बिल्डप करते हुए एथनॉल का जो प्रोग्राम है जो बायो मास से एथनॉल बनाने का काम है उस प्रोग्राम का नाम है PMG1 PMG1 इस PMG1 कारिकरम को प्रोग्राम को और 5 साल के लिए आगे बढ़ाया जा रहा है और इसमें 1969 करोड रुपे का इंवेस्टमेंट और किया जाएगा इसका बहुत लॉग टर्म इंपक्ट रहेगा देश पे एंवायमेंटली कॉंशियस एंवायमेंटली सस्टेनिबल फ्यूल और इसमें आगे एरक्राफ्ट का जो ATF है एविएशन टर्माइन फ्यूल उसमें भी एथनॉल ब्लेंडिंग का प्रोग्राम हाथ में लिया गया है उसको भी आगे बढ़ाया जाएगा ये चार बड़े फैसले थे साथियो और मैं लास्ट में एक बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा हुई कैबिनेट में उसके बारे में आपको ब्रीफ करना चाहूँगा अभी जो हाली में मानिय सुप्रीम कोट ने आरक्षन के विशे पर एक जज्ज्मेंट दिया है इस जज्ज्मेंट ने सुप्रीम कोट ने SC और ST के रिजर्वेशन के विशे में कुछ सुझाव दिये आज मानिय प्रदान मंत्री जी की अध्यक्षता में कैबिनेट में इस विशे पर विस्तृत चर्चा हुई है और कैबिनेट का सु विचारित वेल थौट थू मत्र है कि NDA सरकार बाबा सहिब अंबेडगरजी के बनाएं सम्विदान के प्रावधानों के प्रति प्रतिबद्ध है संकल्पबद्ध है बाबा सहिब अंबेडगरजी के सम्विदान के अनुसार SC और ST के रिजर्वेशन में क्रीमी लेयर का कोई प्रावधान नहीं है कैबिनेट का सु विचारित मत्र है कि बाबा सहिब अंबेडगर के सम्विदान के अनुसार ही SC और ST का रिजर्वेशन की विवस्था होनी चाहिए ये साथियों पाँच बड़े फैसले आपके सामने रखे I'll take some questions already it is 9.50 प्रशांत प्रशांत हुए सबसे पहला सर आखरी में जो आपने बाद कहीं सार एक क्रेमी लेर का मसला है दूसरा सब केटेगराजिशन का भी मसला है सरार अरक्षन के भीतर आरक्षन का क्या उस पर भी कोई चर्चा हुई कैबिनेट में और क्या फैसला हुए जितनी चर्चा हुई मैंने उतना बताया 190 जितनी चर्चा हुई मैंने उतना बताया आप मत है, ओपीनियन है अभी हाल ही में मालिय सुप्रीम कोट ने आरक्षन के विशे पर एक जज़्जमेंट दिया है इस ज़्जमेंट में सुप्रीम कोट ने SC और ST डिजर्वेशन पर सुझाव दिये है आज प्रदान मंत्री जी की अध्यक्षिता में कैबिनेट में इस विशे पर विस्तुर चर्चा हुई है कैबिनेट का सुविचारित मत् है कि NDA सरकार बाबा साहिब अंबेटकर जी के बनाए सम्विदान के प्रती संकल्प बद्ध है बाबा साहिब अंबेटकर के सम्विदान के अनुसार SC ST के आरक्षन में क्रिमी लेयर का प्रावदान नहीं है कैबिनेट का सू विचारित मत है कि बाबा साहिब अंबेट करके समिधान के अनुसार ही SC और STK आरक्षन की विवस्ता होनी चाहिए सब्सक्राइब अपने हाउसिंग के लिए जो आज अनुस काबिनेट ने जो फैसला लिया है सर आप उसमें एक बता पाएंगे सर एड़्यूस के लिए कितनी कैटेगरी होगी और सर जो आप सबसिडाइज कर रहें इंटरस्ट रेट वो कितना होगा और सर जो आपने तीन करोड बोला आज सर उसमें दो करोड सर रूरल वन करोड तो सर अर्बन के लिए सर क्योंकि जो बज़ेट में है वो तू लाक टून्टी थाउजन करोड फाइव यर्स के लिए है तो सर उसके लिए कितना एलोकेशन अर्बन और रूरल का बजट का एलोकेशन और मेरे पास ब्रेक अप है ग्रामीन योजना रूरल एरिया का केंद्र का कॉंट्रिबूशन है उसमें puisqu now इंट्रेस सबसेंटन कितना आए गांगें सब चीज़ा आपकाण समयतर है कि ही तो आपकेशन फेशनेंगल नियूबशाद मेरे मेशना नियुक्रिबूशन एक सेटियू नियुक्रिग बूर। याने और इसी तरह से अर्बन का है टेंटर का 1.6 लाग क्रोर और स्टेट्स का 70,000 क्रोर इस तरह से डिविजिन है इंटरेस्ट सब्सीडी पर इग्जाक्ली कितना आएगा ये सब चीज़े आपको डिटेल्स जरूर प्रवाइड़ पर स्कीम तुरंत लाग होगी प्रधानमंत्री जी के पहले फैसलों में से ये फैसला है और इसका मिडल इंकम फैमिलीज पे लो इंकम फैमिलीज पे बहुत मेजर बेनिफित है एक सर एथनॉल पे जो फैसला हुआ सर उसमें कमेटी का भी सर बनाने का था क्योंकि जो टार्गेट पिछले पांच साल का था वो सर अब कम्प्लीट हो रहा है तो कमेटी फॉरमेशन भी था सर क्या उस पे भी आज फैसला है इंप्लिमेंटेशन के पू मैं पहले दूसरा प्रशन लेता हूं रेलवे के यह जो आठ प्रोजेक्स है यह आठ के आठ प्रोजेक्स पे बहुत सारा एक प्लानिंग का प्रोसेस जैसा आप जानते हैं कि PM गतिशक्ती पॉर्टल जब से बना है तब से प्लानिंग एस बिकम वेरी सिस्टमेटिक प्ला जितने भी रास्ते में कोई भी किसी दूसरे इंफरस्रेक्शर के प्रोजेक्ट का इंटराक्शन होता है मान लो कहीं पे एक ट्रांस्मिशन लाइन जा रही है या फिर कोई मान लो कोई सैंक्चुरी है रास्ते में उन सब को पहले से प्लान के अंदर एड्रेस किया जाता ह 8 कboro projects के completion के different timelines हैée कुछ 27 28 में complete होगी कुछ 28 29 में complete होगी और दो project ऐसे हैं'dो बहुत बढ़े difficult terrain में से जाएंगे वह 29 30 में complete के uh demek इतना cabinet में supreme court के judgment के विशे में discussion ऺङगी सब्सक्रिह करेंच सब्सक्राइब शा थो है 273 खबर्टी को सेच जायें देखिती बार आपनों को धन्यवाद पुने देखाया अब अन्याक को खबरोरे सेई समय पर्जमत विजाई नोची नमस्कार